नमस्कार, मैं सत्येंद्र कुमार आप सभी छात्रों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके ही YouTube channel I T I three sixty degree में। आज के इस वीडियो में IOCL Indian Oil Corporation Limited, आप लोग सभी जानते हैं बहुत ही अच्छी कंपनी है। उसमें जो है वो जॉब की वैकेंसी आई हुई है, रिक्रूटमेंट वहाँ चल रहा है और जिसमें जो है आईटीआई के बच्चों को भी मौका दिया गया है। तो फॉर्म की स्टार्टिंग डेट क्या है, लास्ट डेट क्या है, सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में बताऊंगा। साथ में कौन-कौन सी ट्रेड के लिए वैकेंसी है, क्या एज क्राइटेरिया चाहिए, क्या एजुकेशन क्राइटेरिया चाहिए। और सैलरी की बात करूं तो सैलरी इसमें बहुत अच्छी है, आप लोगों की तेईस हज़ार से स्टार्टिंग है। जो पे ग्रेड है वो आप लोगों को पता बताऊंगा इस वीडियो में मैं। तो आप लोग जो है जॉब आपको प्रॉपर मिलेगी, कोई ट्रेनिंग टाइप की नहीं है, एक ये प्रॉपर रिक्रूटमेंट है, एक जॉब है जो आपको मिलेगी इसमें। और पूरे इंडिया के जितने भी राज्य है सभी राज्य के छात्र इसमें अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले मैं आप सभी छात्रों को बताना चाहता हूं कि जो आईटीआई में अभी पढ़ रहे हैं वो छात्र इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हैं। जो छात्र कम्प्लीटली पास आउट हो गए हैं वही इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और जो छात्र अभी आईटीआई में पढ़ रहे हैं उनके लिए हम ऑनलाइन क्लासेस चला रहे हैं ताकि उनके जो है बेसिक कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर हो सकें। इसके लिए आप हमारी ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं। फिटर, टर्नर, मशीनिस्ट और वेल्डर और जितने भी मैकेनिकल की ट्रेड है उन सब का वीडियो सुबह ग्यारह बजे आता है और शाम को जो है electrical, electrician, electronics mechanic, ICT SM और वायरमैन, इन सब का वीडियो आता है। साथ में ईडी की क्लासेस, एम्प्लॉयबिलिटी की क्लासेस, ये सारी क्लासेस भी चैनल पे स्टार्ट हो गई हैं। तो आप लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल अब अब पे आल पे प्रेस कर लीजिए। और साथ में जॉब की इन्फॉर्मेशन हम लोग देते रहते हैं और अप्रेंटिस की भी इंफॉर्मेशन देते रहते हैं और साथ में आपको सी I T S admission की भी इंफॉर्मेशन देते रहते हैं। तो आप नोटिफिकेशन पे आल पे प्रेस कर लेंगे तो आपको सारी जानकारी मिलती रहेगी। आप आ, मैं वीडियो स्टार्ट करता हूँ। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि IOCL है, Indian Oil Indian Oil Corporation Limited government की ये कंपनी है, government of India undertaking company है। और यहाँ पर देख सकते हैं आप कि last date of time of receipt of online, तो आप लोग जो है 18 फरवरी के शाम के 6 बजे तक इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और आप लोगों को फॉर्म अप्लाई जो है वो 18 फरवरी से पहले पहले शाम के 6 बजे से पहले पहले आपको कर देना है। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि जो है आप रिक्रूटमेंट देख सकते हैं कि यहाँ पर लिखा है application are invited from eligible Indian national nationals, मतलब ऑल इंडिया के जो भी स्टूडेंट है उसमें सिर्फ भारत की नागरिकता होनी चाहिए किसी भी, और मतलब राज्य से कोई मतलब नहीं है, आप लोग जो है इंडियन होने चाहिए। तो यहाँ पर वैकेंसी आई हुई है। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता दूं, जो आईटीआई के बच्चे हैं, थोड़ा सा मैं नीचे लेके चलता हूं, फिर मैं आपको बताता बताता हूं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं टेक्निकल असिस्टेंट, यहाँ पर अटेंडेंट, टेक्निकल अटेंडेंट आप लोग यहाँ यहाँ देख सकते हैं। आईटीआई के बच्चे जो है वो technical attendant first grade first के लिए आप लोग जो है एलिजिबल है और इसको शॉर्ट फॉर्म में टीए लिखेंगे। तो टीए के लिए आप लोग जो है एलिजिबल हैं। और आपको क्या योग्यता चाहिए टीए के लिए, तो टीए के लिए आप लोगों को जो योग्यता चाहिए वो आपका टेंथ पास होना चाहिए और साथ में आपका आईटीआई पास होना चाहिए किसी भी जो है गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज जो इंस्टीट्यूट होगा वहाँ से। और आपका जो है या तो आपको एनटीसी का सर्टिफिकेट होना चाहिए या फिर आपको एससीवीटी या एनसीवीटी किसी से भी जो है आईटीआई कंप्लीट होनी चाहिए। तो एससीवीटी से चाहे आपने आईटीआई किया हो, चाहे आपने एनसीवीटी से आईटीआई किया हो, आपको ये इसमें आप एलिजिबल हैं। तो आपको जो सिर्फ टीए वाली कॉलम है वही देखना है, कितनी वैकेंसी है आप आप यहाँ पर देख सकते हैं। मैं आपको यहाँ पर दिखा दे रहा हूँ, आप लोग यहाँ पर देखिए नेम ऑफ पोस्ट, जैसे ही आप लोग जो है नेम ऑफ पोस्ट करेंगे तो नेम ऑफ पोस्ट में आप लोगों को दिख जाएगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं नेम ऑफ पोस्ट, और इसमें आप लोग जो टीए वाला सेशन है इसको आप लोग जो है वो देखेंगे। तो वेस्ट बंगाल में यहाँ पर टीए है और नंबर ऑफ वैकेंसी टू है और यहाँ पर कैटेगरीज वाइज वैकेंसी देख सकते हैं, एक जनरल की और एक एससी की वैकेंसी है। ऐसे टीए असम में वैकेंसी है, दो वैकेंसी है, एक तो जनरल की है और एक वैकेंसी जो है वो ईडब्ल्यूएस की है। ऐसे ही यहाँ पर और आप लोग देख सकते हैं टीए की वैकेंसी उत्तर प्रदेश में भी है और टीए की वैकेंसी बिहार में है, दिल्ली में है, हरियाणा में है, पंजाब में है, उत्तर प्रदेश में और वैकेंसी है, गुजरात में है, राजस्थान में है, मध्य प्रदेश में है, महाराष्ट्र में। और टीए की यहाँ पर भी वैकेंसी देख सकते हैं कि तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश में है। तो यहाँ पर आप लोग इसके जैसे मैं एक आंध्र प्रदेश का और बता दे रहा हूँ कि आंध्र प्रदेश में टीए की वैकेंसी जो आईटीआई के ट्रेनिंग जो टेक्निकल अटेंडेंट है, तो टीए की वैकेंसी आईटीआई के लिए यहाँ पर टोटल पंद्रह वैकेंसी हैं। जनरल का ये है, ये जनरल का है, ऐसे आप लोग जो देख सकते हैं ऊपर सीट से। तो ऐसे करके आप लोग इसमें देख लेंगे अपने ट्रेड के अपने जो है वैकेंसी देख लेंगे। फिर यहाँ पर बात करें कि जो आईटीआई का कौन कौन सी ट्रेड के लिए एलिजिबल रहेंगे, तो क्योंकि यहाँ पर ऊपर ट्रेड नहीं लिखा है, वहाँ पर सिर्फ कैटेगरी लिखी है। तो यदि आप जो है इन आईटीआई इनमें से किसी ट्रेड में किए हों, कौन कौन सी ट्रेड के बच्चे इसमें एलिजिबल हैं, तो टोटल इसमें जो है वो चौदह ट्रेड हैं। इलेक्ट्रीशियन के बच्चे इसमें अप्लाई कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक के कर सकते हैं, फिटर के कर सकते हैं, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक के कर सकते हैं, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक केमिकल प्लांट के कर सकते हैं, मशीनिस्ट ऑब्लिक मशीनिस्ट ग्राइंडर दोनों अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें जो है इलेक्ट्रॉनिक्स वाले कम्युनिकेशन सिस्टम वाले कर सकते हैं, turner, wireman, draughtsman, mechanical, instrument, industrial electronics वाले कर सकते हैं, आईसीटी एसएम वाले कर सकते हैं, आरएसी वाले कर सकते हैं और डीजल मैकेनिक वाले कर सकते हैं। तो ये जितने जितने बच्चे इन ट्रेड के हैं, इन चौदह ट्रेड के हैं, वो बच्चे जो है इस पोस्ट के लिए, टीए वाली पोस्ट के लिए जो मैंने अभी बताई हैं, आपको दिखाई हैं, इसके लिए एलिजिबल हैं, इसके लिए आप लोग जो है वो कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। बाकी आप लोगों को मैं जो है पे ग्रेड की बात करूं तो पे ग्रेड यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, क्योंकि आप लोग जो आईटीआई के बच्चे हैं वो टेक्निकल अटेंडेंट फर्स्ट के लिए अप्लाई करेंगे तो आपकी तेईस हज़ार से लेके अठहत्तर हज़ार के बीच में ये सैलरी होने वाली है। और बाकी जो आपका डीए बेसिक पे रहेगा उस पर डीए मिलेगा, एचआरए मिलेगा, अदर भी कई टाइप के जो है आपको अलायंस मिलते हैं, तो आपकी सैलरी जो है वो तीस के प्लस ही रहती है। अदर बात करें कि आपका जो है एप्लीकेशन फ़ीस क्या होगी, तो जो ओ जनरल के बच्चे हैं, ओबीसी के हैं और ईडब्ल्यूएस के हैं, उनको जो है हज़ार रुपये वो सॉरी सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस देनी पड़ेगी। और जो एससी एसटी पीडब्ल्यूडी के बच्चे हैं उनको जो है कोई फ़ीस देने की आवश्यकता नहीं है। और फ़ीस जो भी आप देंगे वो ऑनलाइन एसबीआई के थ्रू जो है आप लोग उसमें ऑनलाइन पे करेंगे। और बैंक चालान चार्जेस और ट्रांजैक्शन चार्जेस जो भी होंगे वो इसमें प्लस हो जाएंगे। और फीस जब आपको एक बार पे कर देंगे आप लोग तो वो रिफ़ंड नहीं होने वाली है आपकी, तो आप लोग उस हिसाब से इसमें अप्लाई करिएगा। तो फिर ये है कि candidate to ensure the online payment, तो आप जब आपकी पेमेंट सक्सेसफुली हो जाए तो ऐसा नहीं है कि आपकी पेमेंट सक्सेसफुली नहीं हुई और आप लोग का पैसे कट गए और वहाँ पैसे पहुँचे नहीं, तो वो सारी चीज़ें आप लोग मैनेज करेंगे। फिर सिक्स पॉइंट इसमें लिखा है कि कैंडिडेट को अपना registration number, mobile number, date of birth और ईमेल आईडी ये जो है बहुत ही करेक्ट लिखना है, सावधानी पूर्वक लिखना है। फिर यहाँ पर लिखा है application of the candidate online payment of application is not received by IOCL, और यहाँ पर और भी चीज़ें लिखी हुई इसमें। फिर यहाँ पर कंसेशन एंड रिलैक्सेशन दिया है, तो एज में जो कंसेशन दिया है, मिनिमम एज आप लोगों की एज क्राइटेरिया भी दिया है वैसे इसमें कि आपकी 18 साल से ज़्यादा एज होनी चाहिए और 26 साल से कम की होनी चाहिए, और एज इस बेस पे आप लोगों की कैलकुलेट होगी। बाकी बात करें जो रिलैक्सेशन है वो पाँच साल का एस सी एस टी के लिए है, तीन साल का ओ बी सी के लिए है, और भी चीज़ें इसमें दी है, आप लोग देख सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत नहीं है, जो भी रिलैक्सेशन है वो यहाँ पर दिया हुआ है। फिर बात करते हैं सबसे मेन पॉइंट कि सिलेक्शन कैसे होगा आप लोगों का। तो सिलेक्शन यहाँ पर आप लोगों का पहले एक रिटन टेस्ट होगा और उसके बाद आप लोगों की स्किल प्रोफेंसी और फिजिकल टेस्ट होगा। तो रिटन टेस्ट होगा यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि उसके बाद जो है next round S S P P T ये वाला प्रोग्राम होगा, यहाँ पर ये वाला क्वालिफाई होगा। और जो बाकी यहाँ पर चीज़ें लिखी हैं कैंडिडेट जो चालीस परसेंट जो है यहाँ पर जो स्कोर करेगा चालीस परसेंट वो इसमें जो है क्वालिफाई करेगा दूसरे राउंड में। पहला राउंड रिटन टेस्ट होगा, उसमें आप लोग अगर चालीस परसेंट मार्क्स लेके आते हैं, जो जनरल के कैंडिडेट हैं वो अगर चालीस परसेंट लेके आते हैं, जो ओबीसी की कैंडिडेट हैं चालीस परसेंट लेके आते हैं, जो जनरल ईडब्ल्यूएस हैं वो चालीस परसेंट लेके आते हैं, तो वो सेकेंड राउंड में क्वालिफाई कर दिए जाएंगे।
और जो एस सी, एस टी और ई एक्स एम और एक्स सर्विसमैन और पी डब्ल्यू डी के कैंडिडेट है उनको मिनिमम थर्टी परसेंट लाना होगा। थर्टी परसेंट के बाद वो नेक्स्ट राउंड में क्लियर कर दिए जाएंगे। और जो भी सीट होंगी उसको वन रेशियो फाइव के रेशियो में रखा जाएगा, मतलब एक सीट पे पाँच लोगों को जो है सेकंड राउंड में क्वालिफाई किया जाएगा। और भी इसमें बहुत सारे पॉइंट्स लिखे हैं, ये आप लोग जो है इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसको बहुत अच्छे से पढ़ सकते हैं। इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप लोग जो है पहले अगर कोई एग्ज़ाम दिए होंगे, कोई वैकेंसी के लिए फॉर्म भरे होंगे तो वही सारी चीज़ें रिपीटेड इसमें भी हैं, तो आप लोगों को कोई दिक्कत होने वाली नहीं है। फिर बात करें कि रिटन टेस्ट जो होगा वो कैसे होगा, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो रिटन टेस्ट की एक्सप्रॉक्स डेट है वो 27 मार्च 2022 को है। और इसमें जो है एमसीक्यू ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे, चार ऑप्शन होंगे, एक ऑप्शन कोई सही होगा। और जो है आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि क्योंकि आपको जो है यहाँ पर क्वेश्चन जो पॉइंट नंबर फाइव है वो देखना है। टेक्निकल अटेंडेंट के लिए सौ क्वेश्चन आएंगे, 75 क्वेश्चन जो होंगे आपके वो टेक्निकल से होंगे, जैसे कि अगर कोई आईटीआई किया है तो मोटर मैकेनिक से रिलेटेड होंगे, इलेक्ट्रीशियन से रिलेटेड होंगे, फिटर से रिलेटेड होंगे। और जो 25 क्वेश्चन बचे हैं, क्योंकि 100 क्वेश्चन आएंगे तो 75 आपके जो है ट्रेड से आएंगे जो आप पढ़े रहते हैं आईटीआई में, वो 25 क्वेश्चन जो वो होते हैं वो जनरल एप्टीट्यूड और रीजनिंग से आएंगे। तो और कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है, सारे क्वेश्चंस आप अटैम्प्ट कर सकते हैं। और आपको 100 क्वेश्चन के लिए 90 मिनट्स दिए जाएंगे। और जो पीडब्ल्यूडी मतलब फिजिकली हैंडीकैप्ड लोग होते हैं, बच्चे स्टूडेंट होते हैं, उनके लिए 120 मिनट दिए जाएंगे। कुल मिला के जो आपका रिटन टेस्ट होगा उसमें आपके जो है हंड्रेड क्वेश्चंस आएंगे, जिसमें सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस आपके जो है टेक्निकल से आएंगे, जो आप जो ट्रेड है उससे संबंधित आएंगे, और ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन जो होंगे वो आपके संबंधित आएंगे एप्टीट्यूड और रीजनिंग से। और आपको जो है वो 90 मिनट्स दिए जाएंगे और कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है, सारे क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे। तो यहाँ पर I think अब आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें इसमें जो है समझ में आ गई हैं। फिर दूसरा जो राउंड है, अगर आप क्वालिफाई कर देते हैं पहला रिटन टेस्ट, तो आपको स्किल और प्रोफेंसी फिजिकल टेस्ट इसमें से गुजरना होगा और इसकी क्राइटेरिया आप लोग जो है यहाँ पर देख सकते हैं। फिर अगर कोई डिसेबल है मतलब विकलांग है तो उसके लिए यहाँ पर फॉर्मेट दिया हुआ है, आप लोग ये ये जो क्राइटेरिया है वो क्राइटेरिया पूर्ण करेंगे तो ये उन्हीं के लिए है जो इस क्राइटेरिया में आता है। फिर प्री एम्प्लॉयड मेडिकल जो है मेडिकल फिटनेस आपको जो है वो देनी पड़ेगी, बाकी चीज़ें यहाँ पर दी हुई हैं। वेरिफिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट्स, किन डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन यहाँ पर होना है तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, इसका आप स्क्रीनशॉट्स कर लेके इसको पूरा पढ़ सकते हैं। इसमें सारी चीज़ें वही हैं जो चीज़ें आप जो है अप्लाई करेंगे पोर्टल के थ्रू, वही चीज़ें इसमें लिखी हुई हैं। फिर यहाँ पर और बात करें कि जनरल इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, ये सारी चीज़ें यहाँ पर दी हुई हैं, आप लोग इसको बहुत अच्छे से पढ़ सकते हैं। तो आप लोग जो है इस नोटिफिकेशन को पूरा पढ़ लीजिएगा और इसमें बहुत सारी चीज़ दी हैं, आप लोग पढ़ सकते हैं। मेन मैं आपको बता दे रहा हूँ, पॉइंट नंबर नाइन यहाँ पर मेन है, candidate meeting जो भी कैंडिडेट आपकी जो क्राइटेरिया है उसको अगर फुलफिल हो जाती है तो आप 24 जनवरी से लेकर अठारह फरवरी तक शाम के आठ बजे तक फॉर्म भर सकते हैं। और जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो ये वेबसाइट है ऑफिशियल, यहाँ पर आप लोग जाएंगे तो अपना फॉर्म जो है वो भर देंगे। तो आशा करते हैं आप लोग इस ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके अपना फॉर्म भर देंगे। अगर आपको कोई भी दिक्कत होती है आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, हम आपकी हेल्प करने की कोशिश करेंगे। आशा करते हैं कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक सभी छात्रों को बहुत बहुत धन्यवाद।